मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ सोयाबीन चॉप्स स्टिक्स। यह बनाने में बहुत ही इजी है और आप इसे घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं और इसके इंग्रेडिएंट्स आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके लिए हमने एक बॉल सोयाबीन की दाल ली है। ये आसानी से मार्केट में मिल जाती है। इसे हमने ओवरनाइट भिगा के रखा था, ये आसान फूल गया है, आप देख सकते हैं। और एक बॉल के करीबन हम सोया बड़ी लिया है, ये बड़े साइज़ की है। इसे भी हम दो तीन घंटे भिगो के उबाल लिया है, उसके पानी निचोड़ लिया है। अब हम इसे पीस लेंगे सोयाबीन की दाल को। इसमें हम आधा कप से भी कम पानी यूज़ किया है, इसमें पानी कम यूज़ कीजिएगा। आप देख सकते हैं अच्छे से पिस गया है ये। और इसी तरह हम सोया बड़ी को भी पीस लेंगे। इसमें तो हमने बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है, ये आसानी से पिस जाती है फ्रेंड्स। इसे भी हम निकाल लेंगे एक बाउल में और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और एक बाउल हम इसमें मैदा लेंगे। हम मैदा का यूज़ एक साथ नहीं करेंगे, हम थोड़ा-थोड़ा करके ही मैदा इसमें लेंगे। पहले हम दो चम्मच इसमें भर के डालेंगे और लगेगा तो और हम बाद में ले लेंगे। मैदा इसमें कम डालिएगा, नहीं तो ये सोया चाप की जगह मैदा चाप्स बन जाएगा। इसलिए आप इसमें जितना कम हो सके मैदा का यूज़ कीजिएगा। मैदा डालने से इसका टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आता है। तो आप देख सकते हैं एक बहुत बढ़िया डो बन के तैयार हो गया है। हमें आधा कटोरी से भी कम इसमें मैदा के यूज़ किया है। और एक बड़ा सा हम लोइया लेंगे। आप देख सकते हैं लोइया का साइज़ बड़ा है। और चॉपिंग बोर्ड में हम थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल कर लेंगे, जिससे ये आसानी से इसमें अच्छे से रोटी बिला जाए। इसलिए हम इसमें थोड़ा सा मैदा लगा रहे हैं। इसे अच्छे से दबा लीजिए और इसे बेलना है। अब थोड़ा थोड़ा घुमा घुमा के इसे आराम से बेलिए, ये आसानी से बेल जाता है। एक बड़ी रोटी इसको तैयार करनी है। चारों तरफ से बेल लीजिए इसे। इसकी थिकनेस चारों तरफ एक जैसी ही होनी चाहिए। अब इसे चाकू या कटर की सहायता से आप कट कर लीजिए। साइड साइड के जो भी रफ पार्ट है उसे निकाल लीजिए।
और पतली पतली स्टिक काट के रख लीजिए। इसमें चार स्टिक होगी। आप जितनी बड़ी रोटी तैयार करेंगे आपके स्ट्रिप्स ज़्यादा निकलेगी। तो देख सकते हैं आसानी से स्ट्रिप्स इसकी निकल रही है। अभी आइसक्रीम स्टिक है, इसमें हम इसे फोल्ड करेंगे। इसे दबा दबा के ऊपर से नीचे लाना है, एक के ऊपर एक लगाते हुए हम इसे फोल्ड करेंगे इस स्टिक्स पे। और लास्ट में हम इसे एक चम्मच मैदा और एक चम्मच पानी का घोल तैयार किया है, जिससे कि सहायता से हम इसे चिपका लेंगे ताकि ये पानी में खुले ना। अब देख सकते हैं कि हमारी स्ट्रिप्स तैयार हो गई है बहुत आसानी से। अब इसी तरह हम दूसरा भी तैयार कर लेंगे। आप देखिए हम कैसे दूसरी बार इसे चिपका रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। इसे थोड़ा सा स्ट्रिप्स टेढ़ा करना है और फिर इसे के ऊपर एक एक के ऊपर एक लगाते हुए नीचे उतारना है। अगर आपकी स्ट्रिप्स टूट रही है तो उसे थोड़ा हाथ से दबा लीजिए, चिपक जाएगी। और फिर नीचे में हम मैदा वाले घोल से इसे चिपका लेंगे। तो लीजिए बन के तैयार हो गई है हमारी सभी स्ट्रिप, सोया चाप स्ट्रिप्स। अब हम इसे उबाल लेंगे। एक कढ़ाई में हम पानी उबलने के लिए रख दिया है। ये अच्छे से उबल गया है पानी। अब एक एक करके हम सभी अपने सोया चाप स्टिक्स डाल देंगे इसमें और इसे अच्छे से उबलने देंगे। इसे बिल्कुल चलाना नहीं है, ये अपने आप पाँच से दस मिनट पे उबल जाएगी। और दस मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं उबल के ऊपर आ गई है, जिससे कि पता चलता है ये पक गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। निकाल के हम इसे एक बॉल में ठंडा पानी रखा है, उसी में डालेंगे, जिससे इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाए वहीं पे ठंडे पानी में जाके।
तो लीजिए बन के तैयार है सोया चाप स्टिक्स। हमने इसे बहुत आसानी से घर के इंग्रेडिएंट से ही तैयार कर लिया है। और इसकी सब्ज़ी तो आप जानते हैं कितना टेस्टी लगता है। अब रेस्टोरेंट में जाने की ज़रूरत नहीं है, अब हम घर में ही इसे, इसकी सब्ज़ी तैयार करेंगे सोया चाप स्टिक से। तो आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.